मेरी चौदह साल की बेटी जब स्कूल से आती तो खोई खोई सी रहती। उसकी डायरी में नोट आया कि अपनी बेटी को नहला कर भेजा करो, इसके शरीर से बदबू आती है। मुझे हैरत हुई क्योंकि मैं अपनी बेटी को नहला कर ही स्कूल भेजा करती हूँ, फिर यह बदबू किस चीज़ की है। मैं अपनी बेटी के स्कूल में पहुँच गई और वहाँ मेरी बेटी के साथ जो हो रहा था उसे देखकर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मेरा नाम रानी है। मेरी चौदह साल की इकलौती बेटी शालिनी आजकल गुमसुम सी रहने लगी है। मुझे समझ नहीं आता इसके साथ क्या हो रहा है। मेरे पति राजेश बिजनेस के सिलसिले में हमेशा बिजी रहा करते हैं। उन्हें बिल्कुल ही वक्त नहीं मिलता कि अपनी बेटी पर ध्यान दे। इसी वजह से मैं अपनी बेटी का पूरा ध्यान रखने की कोशिश करती हूँ। जब मैं अपनी बेटी की उम्र की थी तब मैं भी इस तरह से खोई खोई सी रहती थी। मेरी माँ बहुत परेशान हो जाती और मुझसे पूछा करती थी कि बेटा आजकल तुझे क्या हो गया है। उस उम्र में मुझे एक मोहल्ले के लड़के से प्यार हो गया था और उसी के प्यार में मैं हमेशा खोई खोई सी रहने लगी थी। पढ़ाई में मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं लगता था। मन करता था कि मैं उस लड़के राजू के साथ भाग जाऊं और उससे शादी करके ज़िंदगी के मज़े लूं, पर मेरे माँ बाप को मेरे इस मोहब्बत के बारे में पता लग गया। उन लोगों ने मुझे बहुत समझाया था और मुझे राजू से मिलने नहीं दिया करते थे, पर इससे मेरे दिल और दिमाग में और ज़्यादा असर पड़ा था। मैं अपने माँ बाप से बहुत बदतमीजी करने लगी थी। हालांकि मेरी माँ हमेशा ही ठंडे दिमाग से काम लिया करती थी, पर मेरे पापा बहुत गुस्से वाले थे और मुझे बहुत डांटा करते थे। इस मोहब्बत से निकलने में मुझे काफ़ी वक्त लग गया था और मेरी पढ़ाई पर भी उसका असर पड़ा था। आज जब मेरी बेटी इस तरह से गुमसुम रहने लगी है तो मुझे भी उस पर शक होने लगा कि मेरी तरह कहीं उसका भी कोई चक्कर तो नहीं। जब मैं बड़ी हुई तो मुझे समझ आया कि बचपन की मोहब्बत बस एक आकर्षण मात्र ही होता है। जब मैं अपनी बेटी से पूछती कि तुम इतनी खोई खोई सी क्यों रहती हो, तो वह कुछ जवाब नहीं देती और अपने कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया करती थी। जब मैं उसकी डायरी चेक की तो उसमें लिखा हुआ था कि अपनी बेटी को नहला कर भेजा करो, उसके शरीर से बदबू आती है। मेरी बेटी अब चौदह साल की हो गई है, अपनी साफ सफाई का खुद ही ध्यान रखती है। मैं बस सुबह उठकर बोल देती हूँ कि तैयार हो जाओ और वो खुद ही नहा धो लेती है। उसकी यह नोट देखकर मुझे बहुत हैरानी हुई तो मैंने उससे पूछा, तुम नहा कर नहीं जाती हो क्या? इस पर उसने गुस्से से जवाब दिया, माँ तुम तो रोज़ देखती हो कि मैं नहा कर ही जाती हूँ, फिर क्यों पूछ रही हो? यह बात सुनकर मैं काफ़ी हैरत में पड़ गई। अगर वह नहा कर जाती है फिर इसके शरीर से बदबू कैसे आती है? कहीं मैडम ने गलती से इसकी डायरी में वह नोट तो नहीं डाल दिया। मैंने यह बात गौर की कि मेरी बेटी जब भी घर आती थी उसके कपड़े काफ़ी गंदे रहते थे। जब मैं उसे पूछती थी कि कपड़े इतने गंदे कैसे हो गए तो वह बोलती थी खेलकूद करके कपड़े गंदे हो गए हैं। मुझे लगा कहीं खेलकूद की वजह से उसके शरीर से बदबू तो नहीं आती।
मेरी बेटी आजकल मेरे साथ वक्त नहीं बिताना चाहती थी। मैं जब भी उसके पास जाती वह उठकर अपने कमरे में चली जाती और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेती थी। कुछ पूछने पर कहती थी, माँ मुझे पढ़ाई करनी है। मुझे लगा पढ़ाई की वजह से शायद वह ऐसी रहती होगी, पर स्कूल के पेपर के बाद पेरेंट्स मीटिंग में जब मैं उसके टीचर से मिली तो मैडम ने कहा कि आपकी बेटी आजकल बहुत खोई खोई सी रहती है, कई बार तो क्लास से भी गायब रहती है, पढ़ाई में इसका बिल्कुल भी मन नहीं लगता, इसके नंबर भी बहुत कम आए हैं, क्या आप इस पर ध्यान नहीं देती? मैंने कहा, मेरी बेटी तो हमेशा मुझसे कहती है कि मैं पढ़ाई कर रही हूँ। मैडम ने कहा, आप खुद ही इसकी पढ़ाई पर कड़ी निगरानी रखो, नहीं तो यह पास नहीं कर पाएगी। क्या यह नहा कर नहीं आती? यह सुनकर तो मैं चौंक गई। मुझे वह नोट याद आ गया जो मैडम ने डायरी में लिखा था। नोट सिर्फ एक बार ही आया था, इसलिए मुझे लगा कि मैडम ने गलती से इसकी डायरी में लिख दिया होगा। लेकिन आज तो पेरेंट्स मीटिंग में मैडम सीधे ही मुझसे यह सवाल कर रही हैं। मैंने कहा, मैं इसे रोज़ नहला कर भेजती हूँ, पर मेरी बेटी कहती है कि खेल कूद करती है, शायद इसी वजह से उसके शरीर से पसीने की बदबू आती होगी। मैडम ने कहा, नहीं, गेम्स पीरियड्स में तो यह गायब रहती है, पता नहीं स्कूल में कहाँ घूमती फिरती है और सारे बच्चे शिकायत करते हैं कि इसके शरीर से अजीब सी बदबू आती है। मैंने मैडम से कहा कि मैं और उसके पापा मिलकर इसे समझाएंगे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अचानक ही इसका बर्ताव क्यों बदल गया। मैडम से मिलकर घर आते वक्त मैं काफ़ी गहरी सोच में डूब गई थी। मेरी बेटी क्लास से गायब रहती है, गेम्स से भी गायब रहती है और अब तो झूठ भी बोलने लगी है। जब राजेश घर आए तो मैंने उन्हें सारी बातें बताई। राजेश सब सुनकर काफ़ी चिंतित हो गए। उन्होंने कहा कि अब से मैं भी घर पर ज़्यादा टाइम दिया करूँगा। काम का दबाव मेरे ऊपर इतना ज़्यादा है कि मैं कुछ लड़के और लगाने का फैसला किया है। मेरे पति ने कहा कि कहीं इसका किसी लड़के से कोई चक्कर तो नहीं। मैंने कहा, आप इससे बात करके देखिए, मुझे तो कुछ बताती नहीं, कुछ पूछो तो उल्टा जवाब दे देती है। उस दिन मेरे पति अपने बेटी के साथ बात करने लगे। पहले तो प्यार भरी बातें की, फिर कहा, बेटा आजकल पढ़ाई क्यों नहीं कर रही हो, क्या बात है, तुम्हारे नंबर इतने कम क्यों आए हैं? उसने कहा, पापा मैं खेलकूद में ज़्यादा ध्यान देती हूँ। पापा ने कहा, तुम तो स्कूल में गेम्स पीरियड्स में गायब रहती हो। मेरे पति के जवाब से उसके चेहरे पर घबराहट साफ नजर आई। मेरे पति अब समझ चुके थे कि बेटी झूठ बोल रही है। रात में हम दोनों ने बस शालिनी के बारे में ही बातें की। हम दोनों को बिल्कुल ही समझ नहीं आ रहा था कि इसके साथ हो क्या रहा है, आखिर इस तरह से यह अपने माँ बाप से झूठ क्यों बोल रही है। मेरे पति ने कहा, ज़रूर इसका किसी के साथ चक्कर है, तुम इसकी हरकतों पर कड़ी नज़र रखो। एक दिन मैंने अपनी बेटी को अपने पास बुलाया और बहुत प्यार से पूछा, बेटा तुम्हारा किसी के साथ कुछ चक्कर तो नहीं चल रहा? इस बात पर वह चिढ़ गई और कही, माँ कैसी बातें कर रही हो, जब देखो तुम मुझे परेशान करती रहती हो। गुस्से से अपने कमरे के अंदर चली गई और कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया। मैंने अपनी बेटी को अच्छे साबुन और लिक्विड सोप लाकर दिए थे। मैंने कहा, अच्छे से साबुन लगाकर नहाया करो और सिर पर शैम्पू डाला करो। जब वह नहाकर बाहर निकली तो उसके शरीर से खुशबू आती थी, लेकिन जब वह स्कूल से घर आती तो उसके शरीर से एक अजीब सी बदबू आती थी। मैंने इसके पापा से कहा, इसके कमरे का लॉक आप तोड़ दीजिए, क्योंकि यह जब देखो कमरा अंदर से लॉक करके बैठ जाती है और मुझे पता नहीं चल पाता कि यह अंदर क्या कर रही है। मेरे पति ने उसके कमरे का लॉक अंदर से हटवा दिया। इस पर वह काफ़ी गुस्सा हुई तो उसके पापा ने कहा, बेटे हमारे साथ रहना है तो हमसे एडजस्ट करके ही रहना पड़ेगा, अच्छे से पढ़ाई लिखाई करो, फिर अपने जैसा तुम जीना। मेरे पति काम से जल्दी वापस आ जाया करते थे तो बेटी को पढ़ाने बैठा करते थे, पर उन्होंने देखा कि वह काफ़ी कमज़ोर होती जा रही है तो उसके लिए एक प्राइवेट ट्यूटर भी लगवा दिया। सर रोज़ आते और एक घंटा क्लास लेकर चले जाया करते थे। मैं उनसे पूछी कि यह कैसे पढ़ाई कर रही है, पास तो कर जाएगी ना? इसके सर बोले, इसके पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लगता है और यह अपनी कॉपी में अजीब सी ड्राइंग बनाती रहती है जिसका कोई भी मतलब मुझे समझ नहीं आता। आप इसकी ड्राइंग पर नज़र रखना, ज़रूर इसके मन में कुछ ना कुछ चल रहा है। आप किसी मानसिक चिकित्सक के पास भी इसे लेकर जा सकती हैं और काउंसलिंग भी ले सकती हैं, और आप उनके पास जाएं तो उसकी ड्राइंग ज़रूर लेकर जाएं। मैंने कहा, ठीक है सर। उसके सर चले गए, लेकिन मैं काफ़ी हैरत में थी कि आखिर वह कैसा पेंटिंग बनाती है। मैंने कभी भी गौर नहीं किया कि यह किस तरह की ड्राइंग बनाती है। जब मैं उसकी ड्राइंग कॉपी देखी तो उसमें कोई भी अजीबोगरीब ड्राइंग मुझे नहीं मिली। फिर मैंने इसकी ट्यूशन कॉपी देखी तो उसे देखकर मैं दंग रह गई, आखिर यह किस तरह की ड्राइंग बनाती है। इस ड्राइंग को देखकर मेरे दिल की धड़कन इतनी तेज हो गई कि मैं तुरंत ही अपने पति को फ़ोन किया और उनसे कहा कि आप जल्दी से घर आ जाओ। वह काफ़ी घबरा गए और कहा, क्या बात है, तुम ठीक तो हो ना? मैंने कहा, आप जल्दी आओ फिर मैं बताती हूँ। जब मेरे पति घर आए तो मैंने उन्हें उसकी ड्राइंग दिखाई तो वह देखते ही रह गए। उन्होंने कहा, यह सब क्या है? मैंने कहा, इसके ट्यूशन सर ने कहा था कि जब भी वह पढ़ाने आते हैं तो पढ़ाई में ध्यान नहीं देती और ऐसे ड्राइंग बनाती रहती है। इसके सर का कहना है कि हम इसे किसी मानसिक चिकित्सक के पास लेकर जाएं। मेरे पति ने देर नहीं की और उसी दिन एक मानसिक चिकित्सक से अपॉइंटमेंट ले लिया। जैसे ही मेरी बेटी स्कूल से आई, उसके पिता ने कहा, जल्दी से तैयार हो जाओ, हमें कहीं जाना है। आज भी मेरी बेटी खोई खोई सी थी। हम उसे एक मानसिक चिकित्सक के पास लेकर गए और उन्होंने जो बताया उसे सुनकर हमारे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने ठान लिया कि मैं सच का पता लगाकर रहूंगी। अगले दिन ही मैं स्कूल में पहुंच गई। उस वक्त उसका क्लास चल रहा था। जब मैं उसके क्लास में उससे मिलने गई तो उसकी मैडम ने कहा, वह क्लास में नहीं है, वह म्यूज़िक क्लास में गई हुई है। मैं दौड़ी भागी म्यूज़िक क्लास में पहुंची। मैं क्लास के अंदर घुसते ही चौंक गई क्योंकि उसके सर उसके साथ बहुत ही गंदा और गिरा हुआ काम कर रहे थे।
मैं शोर मचाना शुरू कर दिया तो आसपास के सारे टीचर वहाँ पहुँच गए। सारे टीचर जब वहाँ का नज़ारा देखा तो सबकी आंखें फटी की फटी रह गई। तुरंत ही गार्ड वहाँ पर आ गया और उस सर को मारने लगा। प्रिंसिपल ने पुलिस बुला लिया और वह सर को गिरफ्तार करके ले गए। मैं अपनी बेटी को लेकर सीधे घर पर आ गई। रास्ते में मैंने उसके पिता को फ़ोन करके सब कुछ बता दिया। उसके पिता सीधे घर आ गए। मेरी बेटी अपने कमरे के अंदर चली गई। अब तक मैंने अपने आप को संभाल रखा था। अब मैं रोने लगी। मेरी बेटी के साथ स्कूल में इतना गंदा काम हो रहा था। दरअसल उसके साइंस के टीचर उसके साथ गंदा काम किया करते थे। मेरी बेटी को कुछ दिमागी बीमारी है और साइंस के टीचर को यह बात पता चल गई। वह उसको अलग से पढ़ाने के बहाने उसके साथ गंदा काम किया करते थे। प्रिंसिपल से उन्होंने परमिशन ले ली थी कि यह लड़की पढ़ाई में बहुत कमज़ोर है और मेरी बेटी की दिमागी बीमारी की वजह से वह पढ़ाई में ध्यान नहीं दे पाती थी। डॉक्टर ने कहा था कि उसे हाइपर एक्टिविटी और अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर है, जिसके वजह से टिककर बैठने में उसे परेशानी होती है। और उसने कुछ ऐसी ड्राइंग बनाई थी जिसे देखकर डॉक्टर ने कहा कि आपकी बेटी के साथ शारीरिक शोषण हो रहा है, इसलिए वह इस तरीके का गंदा ड्राइंग बना रही है। मेरी बेटी हमारे ध्यान खींचने के लिए अपने शरीर को गंदा कर लिया करती थी, क्योंकि सच बोलने से घबराती थी, इसी वजह से उससे बदबू आती थी। डॉक्टर ने कहा कि आप स्कूल में जाकर पता लगाओ कि उसके साथ ऐसा कौन कर रहा है, क्योंकि ज़रूर उसने आपकी बेटी को धमका रखा होगा, जिस वजह से वह आप लोगों को कुछ नहीं बता पा रही और न ही सिर्फ इस बात का गुस्सा आप लोगों पर उतार रही है, बल्कि अपनी ड्राइंग के माध्यम से भी यह बात बताना चाहती है। आपकी बेटी के साथ जो कुछ भी हो रहा है उसकी मर्जी से नहीं हो रहा, उसके साथ कोई ज़बरदस्ती कर रहा है। साइंस के टीचर को स्कूल से निकाल दिया गया। इस घटना के बाद दो तीन स्कूल की लड़कियां और सामने आई जिसने कहा कि वह उनके साथ गंदा काम किया करते थे। स्कूल में अब हर जगह सीसीटीवी कैमरा लगा दिया गया। स्कूल वालों ने हमसे माफ़ी मांगी और हमने अपनी बेटी की भी काफ़ी काउंसलिंग कराई ताकि वह धीरे धीरे सब कुछ भूल पाए। कभी कभी बच्चों को अटेंशन की कमी की वजह से पढ़ाई में मन लगाने में काफ़ी तकलीफ होती है। ऐसे में एक साथ ज़्यादा ना पढ़कर अगर पढ़ाई को छोटे छोटे हिस्सों में बांट लिया जाए तो पढ़ाई करने में आसानी होती है। और कई बार हमारे बच्चे डर के मारे वह सब चीज़ नहीं बता पाते जो उनके साथ घट रहा होता है। इसलिए हमें अपने बच्चों के साथ एक ऐसा रिश्ता बनाना चाहिए जिससे वह हमें अपनी मन की बात बता सके। दोस्तों, अगर स्टोरी पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.